राधे राधे, जय श्री कृष्णा। स्वागत है आप सभी का Radhe Krishna bhakti में। आज की इस वीडियो में हम मार्गशीर्ष माह, जिसे अगहन मास भी कहा जाता है, के बारे में जानेंगे। इस माह में हमें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, यह महीना किस देवी देवता को समर्पित होता है, विशेषकर इस महीने में हमें किस देवी देवता की पूजा करनी चाहिए, ये सभी जानकारी हम आज के इस वीडियो में जानेंगे। हिंदू पंचांग के अनुसार नौवां महीना होता है मार्गशीर्ष का। यह महीना भगवान श्री कृष्ण जी को अत्यंत प्रिय है। यह महीना इतना पवित्र होता है कि भगवान श्री कृष्ण ने स्वयं गीता में कहा है कि महीनों में मैं मार्गशीर्ष हूँ और इसी महीने से सतयुग का प्रारंभ भी माना जाता है। इस महीने में ऋषि कश्यप ने कश्मीर की रचना की थी। जिस तरह से कार्तिक का महीना भगवान श्री हरि को समर्पित होता है, उसी तरह से मार्गशीर्ष का महीना भगवान श्री कृष्ण जी को समर्पित होता है। इस पूरे महीने भगवान श्री कृष्ण की अपार कृपा पाने के लिए उनकी पूजा आराधना, व्रत और कुछ नियमों का पालन किया जाता है। ऐसे में कान्हा जी के जो भक्त होते हैं वो पूरे महीने विशेष रूप से कान्हा जी की पूजा आराधना करते हैं। इस महीने में भगवान श्री कृष्ण जी की पूजा सबसे उत्तम मानी गई है। मार्गशीर्ष के महीने में ही भगवान श्री कृष्ण ने गीता का उपदेश दिया था, इसलिए इस महीने में गीता का पाठ करना, गीता का दान करना, गीता पाठ का श्रवण करना ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण माना जाता है। संतान प्राप्ति की इच्छा रखने वाले दंपति को इस महीने में भगवान श्री कृष्ण जी की उपासना जरूर करनी चाहिए, जिससे उनको अवश्य ही संतान की प्राप्ति होती है। मार्गशीर्ष के महीने में चंद्रमा से अमृत की वर्षा होती है, जिसका प्रयोग विशेष साधना में किया जाता है। इस महीने में भजन कीर्तन करने का फल अमोघ होता है। इस महीने में तीन कार्य बहुत ही ज़्यादा फलदायी होते हैं। पहला, स्नान करना, दूसरा, भगवान श्री कृष्ण जी की उपासना करना और तीसरा, भगवत गीता का श्रवण या पठन करना। ये तीन कार्य यदि आप मार्गशीर्ष के महीने में करते हैं तो अवश्य ही आपको लाभ प्राप्त होगा। इस महीने में शरीर में तेल लगाना बहुत ही उत्तम होता है। ड्राई फ्रूट, घी, इन सभी का सेवन भी इस महीने में जरूर से करना चाहिए। जीरे का सेवन हमें इस महीने में नहीं करना चाहिए, ये हमारे स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं होता। इसका सेवन करने से हम बीमार पड़ सकते हैं। इस महीने में रोज नियम से गीता का पाठ अवश्य करें, भगवान श्री कृष्ण जी की आराधना करें, उन्हें तुलसी पत्र डालकर भोग लगाएं।
और यदि गुरु मंत्र है तो उसका, नहीं तो पूरे महीने ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जाप करें। अगर इस महीने में किसी पवित्र नदी में स्नान का अवसर मिलता है तो स्नान जरूर करें। तो आप इस पूरे महीने में भगवान श्री कृष्ण जी की आराधना करें, गीता का पाठ करें। अगर आप पूरा गीता नहीं पढ़ सकते तो फिर आप गीता के ग्यारहवें अध्याय का पाठ जरूर करें। उम्मीद है वीडियो आपके लिए उपयोगी होगी। अगर वीडियो आपको पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और मेरे चैनल Radhe Krishna bhakti को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you. Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा।